नमस्कार दोस्तों, मैं umesh sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। अगर आप ऑप्शन या फिर फ्यूचर में काम करते हैं तो ये वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। चाहे आप नेकेड पोजीशन बनाते हो, चाहे आप स्ट्रेटजी का यूज़ करते हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अपनी पोजीशंस को आप रोल ओवर कैसे कर सकते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम आपको बताना चाहता हूं कि फ्यूचर और ऑप्शन किस तरीके से वर्क करता है, इसको हम थोड़ा सा रिकैप कर लेते हैं। अगर मैं बात करूँ फ्यूचर की, तो आप चाहे स्टॉक फ्यूचर में काम कर रहे हो या फिर आप दोस्तों इंडेक्स फ्यूचर में काम कर रहे हो, वहाँ पे आपके पास मंथली एक्सपायरी मिलती है, वहाँ पे कोई वीकली एक्सपायरी का ऑप्शन नहीं होता। तो आपके पास अपनी ट्रेडिंग को क्लोज करने के लिए, यानी कि आपको अपनी पोजीशन को क्लोज करने के लिए 21 से 22 दिन के ट्रेडिंग सेशन होते हैं। वहीं पे अगर हम ऑप्शंस की अगर बात करें तो ऑप्शंस में चाहे आप स्टॉक ऑप्शन की अगर मैं बात करूँ तो स्टॉक ऑप्शन में तो आपके पास मंथली एक्सपायरी का ही ऑप्शन होता है, जहाँ पे इक्कीस से बाईस दिन मिलते हैं आपको ट्रेडिंग को अपने, यानी कि अपनी पोजीशन को क्लोज करने के लिए। मगर वहीं पे मैं अगर इंडेक्स ऑप्शन की बात करूं तो वहां पे मंथली ऑप्शन के साथ साथ मंथली एक्सपायरी के साथ साथ आपको वीकली एक्सपायरी का भी ऑप्शन होता है, जहां पे आपको फाइव डेज मिलते हैं अपनी पोजीशन को क्लोज करने के लिए। तो दोस्तों जब भी हम फ्यूचर ऑप्शन में ट्रेड करते हैं तो हमारे पास एक टाइम लिमिट होता है जिसको हमें फेस करना पड़ता है। चाहे हमारा व्यू मार्केट को लेकर बुलिश हो या बेरिश, हमें एक्सपायरी से पहले अपनी पोजीशन को क्लोज करना पड़ता है, चाहे वो प्रॉफिट में हो चाहे लॉस में हो। कई बार तो ऐसा भी देखने को मिल जाता है कि एक्सपायरी से पहले हम अपना लॉस बुक कर लेते हैं और उसके बाद हमारा टारगेट आ जाता है। आपका एनालिसिस हंड्रेड परसेंट ही सही क्यों ना हो, अगर आपको proper risk management and capitalising on market condition नहीं आता तो आपका कंसिस्टेंटली प्रॉफिटेबल रहने में काफी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है, क्योंकि आपके कंट्रोल में सिर्फ और सिर्फ एनालिसिस करके ट्रेड बनाना होता है, बट आपका टारगेट कितने दिनों में आएगा ये कोई भी नहीं बता सकता। अभी कुछ दिनों पहले हमने बैंक निफ्टी में ट्रेड लिया था एक्सपायरी से एक दिन पहले, बट मार्केट रेंज बाउंड हो गया, तो हमने टेलीग्राम चैनल में मैसेज कर दिया कि आप अपनी पोजीशन को रोल ओवर कर सकते हैं। बट ऐसे काफी लोग हैं जिनको यही नहीं पता था कि रोल ओवर क्या होता है, तो आपके काफी कॉमेंट आए थे, तो हमने सोचा इस टॉपिक के ऊपर एक वीडियो बना देते हैं। आज की इस वीडियो में समझेंगे कि रोल ओवर क्या होता है, इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या है और इस स्ट्रेटेजी को हमें क्यों और कैसे यूज करना होता है। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को अंत तक जोड़ देखेगा क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत ही खतरनाक होता है। पर अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आपके कोई भी डाउट होते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा, आपको रिप्लाई जरूर मिलेगा। दोस्तों आ चुके हैं हम अपने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे और यहाँ पे मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊंगा कि कैसे आप अपनी पोजीशन को रोल ओवर कर सकते हैं। तो पहले तो हमें यह समझना पड़ेगा कि हम अपनी पोजीशन को रोल ओवर क्यों करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आपको कोई विनिंग ट्रेड है, आप उसे एक्सटेंड करना चाहते हैं, यानी कि आप प्रॉफिट राइड करना चाहते हैं, तो आप क्या करते हैं, आप अपनी पोजीशन को रोल ओवर करते हैं। दूसरा कारण ये होता है कि आपने कोई ट्रेड बनाया और वो ट्रेड आपके अगेंस्ट चल रहा है, तो आप चाहते हैं कि उस ट्रेड को टाइम देना, चाहे वो लॉस में चल रहा है तो भी आप अपनी पोजीशन को रोल ओवर करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे आपने कोई ट्रेड बनाया, आपका थोड़ा स्टॉप लॉस बढ़ा था बट आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हुआ, तो आप क्या करते हैं, स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हुआ बट एक्सपायरी आ चुकी है, आज के दिन क्या है, मान के चलो कि मार्केट में आज एक्सपायरी है, और एक्सपायरी वाले दिन पे आपका एसएल नहीं कटा तो आप उसको टाइम देना चाहते हैं, तो इस वजह से भी आप रोल ओवर अपनी पोजीशन को कर सकते हैं। पोजीशन को रोल ओवर करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको आपको एनालाइज करना पड़ता है। सबसे पहले आपको मार्केट की कंडीशन देखनी है, दूसरा देखना है कि स्ट्राइक प्राइस क्या है और इसकी एक्सपायरी डेट क्या है। इसके अलावा सपोर्ट और रेजिस्टेंस देखने हैं, evaluate the volatility of underlying asset. इसके साथ साथ आपको अपकमिंग इवेंट देखने हैं जिसका उस स्टॉक पे क्या इंपैक्ट पड़ सकता है। एक बात हमेशा ध्यान में रखना, पोजीशन रोल ओवर आपको इस बात की गारंटी नहीं देता कि आपको आगे प्रॉफिट ही होगा, यह आपको एक फ्लेक्सिबिलिटी देता है, एक चांस देता है कि आप अपने लॉस को कम कर सकते हैं या फिर अपने प्रॉफिट को बढ़ा सकते हैं। अब मैं दोस्तों आपको ना सारी चीजें एग्जाम्पल के साथ समझाना चाहता हूं। अब हम देखते हैं कि हम मान लो निफ्टी में काम करते हैं और निफ्टी में हम अपनी एनालिसिस करने के हिसाब से, जैसे मैंने बताया ना कि एनालिसिस आपके हाथ में है, एनालिसिस के ऊपर ट्रेड करना आपके हाथ में है, बट आपका टारगेट कितने दिन में आएगा ये नहीं पता। अब हमने एनालिसिस करी निफ्टी में, अब निफ्टी आपका करंट भाव जो चल रहा है वो है 18,200 का। हमारा जो टारगेट है मान के चलिए वो है 18,400 का, और हमने जो स्टॉप लॉस लिया इस ट्रेड में वो है 18,100 का। और हमने काम किया इसकी वीकली एक्सपायरी पे जो कि थी ट्वेंटी फिफ्थ मई के आसपास की इसकी एक्सपायरी है। तो हम मंडे को ट्रेड करते हैं तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, 5 दिन है हमारे पास। अब जब भी हम ट्रेड करते हैं तो हम ये एक्सपेक्टेशन में ट्रेड करते हैं कि 5 दिन मार्केट में बहुत होते हैं और हमारा जो स्टॉप लॉस है या तो स्टॉप लॉस कटेगा या तो टारगेट आएगा और 200 पॉइंट की मूव तो इजीली मार्केट में देखने को मिल जाती है। अब आपका ट्रेंड, आपका जो, जो ट्रेंड था या फिर हम कहते हैं कि आपकी जो डायरेक्शन थी वो मार्केट को लेकर पॉजिटिव थी, आप मार्केट में बुलिश थे। अब हमने क्या करा, ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मई की हमने वीकली एक्सपायरी की एक कॉल परचेज कर ली जिसका प्राइस चल रहा था जी हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। ये इसका क्या है, प्रीमियम है, राइट, ये इसका प्रीमियम हो गया। अब आपको पता है कि ये प्रीमियम जो है ये ट्वेंटी फिफ्थ मई तक क्या हो जाएगा, जीरो हो सकता है कि अगर अभी जो स्पॉट प्राइस चल रहा है 18,200 का, क्योंकि हमने 18,200 की ही हमने फिलहाल के लिए कॉल लिया, अगर ये 18,200 के नीचे रहा तो ये पूरी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। और अगर 18,200 के ऊपर बाजार जाता है तो वहां पे आप अच्छा खासा पैसा भी बना सकते हैं। अब मान के चलिए होता क्या है कि आपने ट्रेड बनाया, अब 5 दिन आपके पास है, 5 डेज मार्केट क्या हो गया जी, कंसोलिडेट हो गया, ना तो आपका टारगेट आया ना ही आपका स्टॉप लॉस आया। तो आप क्या करेंगे, अब ना टारगेट आया ना स्टॉप लॉस आया, मार्केट कंसोलिडेट हो गया, तो उस केस में क्या होता है कि आपका जो थीटा है, जो टाइम डिके की हम बात करते हैं तो थीटा होता है वो क्या होता है, डिके हो जाता है, वो थोड़ा सा नीचे आ जाता है। तो वहां पे अगर 18,200 पे भी मार्केट क्लोज होगा तो ये 100 का 100 जो प्रीमियम है ये आपका जीरो हो सकता है। और कई बार तो ये भी देखने को मिला है कि जब हमने वीकली एक्सपायरी वाले दिन ट्रेड करा उस दिन तो मूवमेंट नहीं हुई और नेक्स्ट डे अच्छी खासी मूवमेंट देखने को मिल गई, तो हमारा जो टारगेट था वो नेक्स्ट डे आ गया, बट नेक्स्ट डे काम करने के लिए हमारे पास पैसा ही नहीं था। रीजन क्या था, क्योंकि हमने अपने जो सारे ट्रेड थे या फिर हमने अपना पूरा जो मार्जिन था प्रॉपर एक ही एक्सपायरी पे हमने यूज कर लिया है। तो ऐसी गलती कभी भी मत करिएगा, थोड़ा सा कैपिटल बचा के चलिएगा। और आप ये कोशिश करिएगा कि एक्सपायरी से एक दिन पहले ही पोजीशन को रोल ओवर कर दें। हो, होता है कई बार ऐसा होता है कि आपने मान लो कि कोई आपको सेटअप मिल गया, ट्रेडिंग सेटअप मिला जो कि एक्सपायरी वाले दिन पे ही था, तो तो ठीक है आप एक्सपायरी वाले दिन काम करिए। बट आपको लग रहा है कि यार मार्केट मूवमेंट नहीं हो रही या मार्केट आपके फेवर में नहीं जा रहा, अगर आपका एसएल और टारगेट अभी तक बचा हुआ है तो उस केस में आप क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट एक्सपायरी पे पोजीशन रोल ओवर कर सकते हैं। वो कैसे करनी है वो मैं आपको अभी डिटेल में बिल्कुल प्रैक्टिकली बताऊंगा। तो ये तो हमारा एक ओवरव्यू था कि हम क्या करते हैं, हम किस केस हम ट्रेड बनाते हैं। मान लो हम चाहे वीकली एक्सपायरी पे काम कर रहे हैं और वीकली एक्सपायरी के हिसाब से अब हम कैसे रोल ओवर करेंगे उसके बारे में चर्चा करना चाहेंगे। तो जल्दी से जाते हैं और मैं फिलहाल अभी लेके जाता हूं आपको Quants ऐप पे और वहां पे आपको थोड़ा सा डिटेल में समझाना चाहूंगा। दोस्तों अब मैं आपको ना लाइव एग्जांपल के साथ समझाना चाहूंगा। तो मेरे पास है Quants ऐप और यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ ऑप्शन चेन को, क्योंकि ऑप्शन चेन, क्योंकि जब हम, हम वीकली एक्सपायरी पे काम करें चाहे मंथली एक्सपायरी पे काम करें तो आपको वहां पे ऑप्शन चेन को भी देखना पड़ता है। एग्जाम्पल के तौर पे अभी नेक्स्ट एक्सपायरी जो है मेरे पास ट्वेंटी फिफ्थ मई की है। अब मान लो कि मैंने काम किया, मैंने अठारह हज़ार दो सौ पचास, मैंने अठारह हज़ार दो सौ की क्या करी है, कॉल ले ली। यहाँ पे, यहाँ पे अठारह हज़ार दो सौ की एक मैंने कॉल ले ली। अब अठारह हज़ार दो सौ की कॉल का प्राइस चल रहा है ninety three point ninety five, या मान के चलो जी ये चल रहा है हंड्रेड के आसपास। अब हंड्रेड में हमने क्या करा, इसकी कॉल बाय करी, यानी कि इसका जो प्रीमियम था वो लिया। अब मेरे पास क्या है, पूरे पाँच दिन बचे हुए हैं, फाइव डेज। अब फाइव डेज बचे हैं, फाइव डेज में मैं क्या करूंगा इसमें कि भाई पाँच दिन से पहले पहले अगर अठारह हज़ार दो सौ के ऊपर जाएगा तो, तो मुझे वहाँ पे प्रॉफिट होगा। अगर अठारह हज़ार दो सौ के नीचे जाता है या फिर मार्केट वहीं पे कंसोलिडेट करता है तो वहाँ पे मुझे नुकसान हो सकता है। ये पूरा 93 जो है ये भी मेरा जीरो हो सकता है। अब मान लो कि आज हो गई है जी 24 तारीख, अब आप मान लो 24 मई के आसपास डेट है और 18,200 के आसपास ही प्राइस चल रहा है, 18,230 240 के आसपास चल रहा है। मेरा टारगेट कितना था, मेरा टारगेट था 18,400 के आसपास। अब 18,400 का अगर मान लो मेरा टारगेट है, 18,400 का टारगेट है और 18,230 के आसपास ही चल रहा है, मेरा स्टॉप लॉस भी ट्रिगर नहीं हुआ है, तो मेरे पास एक ऑप्शन रहता है कि मैं नेक्स्ट एक्सपायरी पे अपनी पोजीशन को क्या कर सकता हूं, रोल ओवर कर सकता हूं। तो कैसे करना है वो जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो हम उस केस में क्या करते हैं कि नेक्स्ट एक्सपायरी चूज करते हैं। हम करेंगे जी फर्स्ट ऑफ जून की एक्सपायरी लेते हैं। अगर मान लो वीकली एक्सपायरी पे ही काम करते हैं तो वहाँ पे हम देखेंगे कि भाई जो प्राइस चल रहा है यहाँ पे वो चल रहा है इसका 158 के आसपास। उस टाइम कुछ और भी हो सकता है बट हम 158 मान के चलते हैं। 50 पॉइंट ऊपर है, यानी कि 60 पॉइंट, 60 70 पॉइंट वो अप चल रहा है। तो उस केस में हम क्या करेंगे, अपनी पोजीशन को जल्दी से रोल ओवर करेंगे। रोल ओवर करेंगे यानी कि अगली एक्सपायरी, पहले हमें स्ट्राइक प्राइस चुनना है, कौन से स्ट्राइक प्राइस पे हम काम करेंगे, उसके हिसाब से हमें डेल्टा भी चेक करना है। ये तो मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ। मान लो आपने पॉइंट सेवन डेल्टा लिया हुआ था प्रीवियस एक्सपायरी पे, तो यहाँ पे भी कोशिश करो कि पॉइंट सेवन डेल्टा ही लेना।
अगर आ, पहले आपने एट द मनी पे 18,200 पे पॉइंट फाइव डेल्टा की आपने कॉल ली थी, तो यहाँ पे भी 18,200 की पॉइंट फाइव डेल्टा की कॉल ले सकते हो। वो डिपेंड करता है, चाहे तो आप इन द मनी भी जा सकते हो, बट आपको ओटीएम नहीं जाना, आउट ऑफ द मनी पे काम नहीं करना है। ये मत देखना कि यार पहले वाली एक्सपायरी मेरी, पहले वाला प्रीमियम जो था, पहले प्रीवियस एक्सपायरी का जो प्रीमियम था वो हंड्रेड था, तो इस केस में भी मैं हंड्रेड प्रीमियम ही लूंगा। तो उस केस में आप क्या करोगे, फिर ओटीएम पे चले जाओगे। अब आप अठारह तीन सौ की क्या ले रहे हो, यहाँ पे कॉल बाय कर रहे हो हंड्रेड के आसपास। ऐसी गलती मत करना, डेल्टा टू डेल्टा ही रोल ओवर करना हमेशा। परफेक्ट अगर आपको ट्रेड बनाना है तो ऐसे ही ट्रेड बनाता है। ऐसा नहीं कि भाई लास्ट जो प्रीमियम था मेरा मान लो बीस रुपए के आसपास चल रहा था, तो इस एक्सपायरी पे जो बीस प्रीमियम दिखाएगा मैं उसी को काम करूंगा, तो वो क्या होगा फिर वो आउट ऑफ द मनी की तरफ चले जाओगे आप। तो आपको इसी तरीके से अपना ट्रेड बनाना पड़ेगा। तो इसको हम समझते हैं, अठारह हज़ार दो सौ की ही हम प्रीमियम की क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कॉल ले सकते हैं, और इसका जो प्राइस चल रहा है वन सिक्सटी के आसपास चल रहा है। थोड़ा सा महंगा पड़ेगा हमें, बट कोई बात नहीं दोस्तों, जैसे ही आपका प्राइस आपके फेवर में जाता है, मार्केट आपके फेवर में जाता है, अठारह हज़ार तीन सौ, अठारह हज़ार चार सौ जाता है, वैसे वैसे आपका जो प्रीमियम है वो भी इंक्रीज होगा। तो प्रीवियस जो नुकसान है, जो रोल ओवर का जो डिफरेंस है, जो आपको नुकसान में देना पड़ेगा, तो वो भी यहाँ पे कवर हो जाएगा। और यकीन माने दोस्तों, मैं भी अपनी पोजीशन रोल ओवर करता हूँ। वैसे तो मैं कोशिश करता हूँ कि नेक्स्ट एक्सपायरी का ट्रेड बनाऊँ। एग्जाम्पल के तौर पर अभी जो एक्सपायरी है वो ट्वेंटी फिफ्थ मई की है, तो मैं कोशिश करूंगा कि भाई फर्स्ट जून का ट्रेड बना लूँ, तो वहाँ पे मेरे पास ज़्यादा टाइम मिल जाएगा। बट हो सकता है कि भाई सात आठ दिन मार्केट में ट्रेड ही ना बने, मतलब कोई मूवमेंट ही ना हो, पाँच दिन ये हो गए, पाँच दिन आगे हो गए, दस दिन मार्केट में कोई मूवमेंट ही नहीं होती, तो मैं क्या करूँगा, दो से तीन दिन पहले मैं अपनी पोजीशन को उसके नेक्स्ट एक्सपायरी पे, फर्स्ट जून के बाद जो एक्सपायरी आएगी उस पर मैं क्या कर सकता हूँ, रोल ओवर कर सकता हूँ। तो थोड़ा सा डिफरेंस मुझे देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि इस एक्सपायरी का जो प्रीमियम है और नेक्स्ट एक्सपायरी का जो प्रीमियम है वो बिल्कुल सेम होगा, उसमें डिफरेंस होगा। नेक्स्ट एक्सपायरी हमेशा महंगी मिलेगी हमें, और हमें लगता है कि यार इतना नुकसान हुआ है, बट कोई बात नहीं। अगर आपको लगता है कि यार आपका आपका टारगेट आ सकता है, आपको लग रहा है कि आपका जो एनालिसिस है वो बिल्कुल स्ट्रांग है, तो आप फिर उसमें बने रहिए। ये ऐसा लॉस के केसेस में भी होता है। मान लो आपने अठारह हज़ार दो सौ की कॉल ली, आपको लग रहा है कि भाई मेरा जो स्टॉप लॉस था वो अठारह हज़ार एक सौ का था, मार्केट जी क्लोज हुई इस एक्सपायरी पे अठारह हज़ार पचास के आसपास। अब आप क्या बोलोगे कि अठारह हज़ार पचास पे तो क्लोज हुई है, बट मेरा तो स्टॉप लॉस ही नहीं घटा, बट मैं यहाँ पे तो मेरी प्रीमियम है वो जीरो हो रहा है। तो आप क्या कर सकते हो, एक दिन पहले या एक्सपायरी वाले दिन अपनी पोजीशन को रोल ओवर कर सकते हो। तो हो सकता है कि नेक्स्ट एक्सपायरी भी आपका टारगेट आ जाए। तो मैं ये नहीं कह रहा कि भाई आपको टारगेट आने की गारंटी ही है इसमें, या रोल ओवर करोगे तो आपको प्रॉफिट पक्का ही मिलेगा, बट एटलीस्ट ये है ना कि आपको अपने लॉस को सेव कर सकते हो या फिर अपने प्रॉफिट को एक्सटेंड कर सकते हो। तो रोल ओवर हमेशा इस तरीके से करना चाहिए। अब ये तो हो गया दोस्तों कि हम कैसे स्ट्राइक प्राइस चेंज करेंगे या फिर हम कैसे एक्सपायरी देखेंगे, स्ट्राइक प्राइस कैसे देखेंगे, प्रीमियम यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा हम यहाँ पे डेल्टा चेक कर सकते हैं।
अब जाते हैं कहाँ पे, डायरेक्टली जाएंगे हम अपने यहाँ पे चार्ट पे और चार्ट को भी समझने की कोशिश करेंगे। तो मैं क्या करता हूँ भाई, यहाँ पे निफ्टी का चार्ट देख लेता हूँ। अब निफ्टी का चार्ट देखा हमने, और निफ्टी के चार्ट के हिसाब से हमें लग रहा है कि भाई मार्केट पॉजिटिव है, चलो ठीक है जी। तो हम अपनी एक बास्केट भी रेडी रखते हैं यहाँ पे। बास्केट कैसे रेडी रखेंगे वो देखेंगे कि यहाँ पे अपनी स्क्रिप्ट पहले से ही ऐड करके रखेंगे। जैसे आ, मैं यहाँ पे आपके सामने लगा देता हूँ, पहले तो मैं आपके सामने बैंक निफ्टी लगा देता हूँ कि भाई बैंक निफ्टी या फिर निफ्टी का ही मैं एक सिंबल ऐड कर देता हूँ। मैं यहाँ लिखता हूँ निफ्टी और अट्ठारह दो सौ यहाँ पे कॉल जो है ट्वेंटी फिफ्थ मई की मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। एक ये रेडी हो गई हमारी, और दूसरी हम ले लेते हैं एक जून की कॉल, राइट। ये हमने अब क्या करा, हमने पहले से ही बास्केट तैयार कर ली। तो ट्वेंटी फिफ्थ मई की अगर हम एक्सपायरी देखते हैं, यहाँ पे हमारे पास चार्ट भी मिल जाता है, तो हम देखते हैं कि भाई नाइन्टी एट रुपीज़ के आसपास इसका प्रीमियम चल रहा है और हमें लग रहा है कि यार मार्केट जो है हमें रोल ओवर करना चाहिए, अभी एक आध दिन है हमारा, ना टारगेट आया ना स्टॉप लॉस आया, तो हम क्या करेंगे दूसरी जगह पे, यानी कि जो हमने बास्केट ऑलरेडी पहले से रेडी की हुई है इसकी, हम नेक्स्ट एक्सपायरी की भी हम कोशिश ये करते हैं कि जब भी मैं अभी ऐसी तरीके काम करता हूँ कि अगर मान लो मैं वीकली एक्सपायरी पे काम करता हूँ, नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी की भी मैं यहाँ पे एक बास्केट तैयार कर लेता हूँ निफ्टी की। तो उससे क्या होगा कि मैं देख रहा हूँ कि भाई ये 95 का प्राइस चल रहा है और इसका जो प्राइस चल रहा है अगर हम देखते हैं वो चल रहा है जी 160 के आसपास। तो कोई बात नहीं, मुझे लग रहा है कि मेरा टारगेट आएगा तो मैं उसके हिसाब से इसी एक्सपायरी पे यहाँ पे बाय का ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से अपनी पोजीशन बाय कर लूँगा। थोड़ा डिफरेंस तो है वो देना पड़ेगा, बट अगर आपको लग रहा है कि भाई आपका एनालिसिस बिल्कुल ठीक है, आपको लग रहा है कि मार्केट यहाँ से अट्ठारह चार सौ पाँच सौ जा सकता है, तो इस तरीके से आप रोल ओवर कर सकते हैं। अभी मार्केट बंद है तो मैं आपको बिल्कुल ट्रेड लेके तो नहीं बता पाऊंगा, बट आपको करना इसी तरीके से है। अब दूसरा, अगर आपको आ, काम करना है जी बैंक निफ्टी में, उसमें वीकली वीकली एक्सपायरी होती है। अगर आपको स्टॉक फ्यूचर में काम करना है या स्टॉक ऑप्शंस में काम करना है, ऑप्शन में काम करना है, तो भी आप इसी तरीके से मंथली एक्सपायरी पे अपनी पोजीशन रोल ओवर कर सकते हैं। इवन मैं पहले बहुत पहले कमोडिटी मार्केट में काम करता था तो भी मैं रोल ओवर करता था, उसे मैं पहले करता था, पाँच छः दिन पहले रोल ओवर करता था, क्योंकि बिल्कुल एक्सपायरी वाले दिन ना गैप बहुत ज़्यादा कर देते थे, तो फिर <laughs> मतलब ही नहीं होता था। क्योंकि मैं नेचुरल गैस में काम करता था तो बीस बीस रुपये का भैया रोल ओवर दे देते थे, तो फिर वो बीस रुपये का रिस्क तो नहीं ले सकते ना। तो इसी तरीके से मैं अगर ऑप्शन की बात करूँ तो ऑप्शन में बहुत ज़्यादा मेजर गैप देखने को नहीं मिलता। तो कोशिश ये करिए कि एक्सपायरी से एक दो दिन पहले अगर आप रोल ओवर करेंगे तो मेरे हिसाब से ज़्यादा बेटर रहेगा, नहीं तो पहले से ही जो ट्रेड है अपना वो नेक्स्ट एक्सपायरी पे कर लीजिए। और दूसरा कि अगर आपको आज के एक्सपायरी पे काम करना है, मान लो आज एक्सपायरी आज ही काम करना है, तो फिर आप उसको फिर जीरो होने का वेट कर लो, या फिर आपको लग रहा है कि वाकई में दम है आपके एनालिसिस में, तो फिर आप अपने फिर नेक्स्ट एक्सपायरी पे फिर आप अपनी पोजीशन रोल ओवर कर सकते हैं। बहुत ईजी है, बहुत ईजी तरीके से कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं जो चार्ट यूज़ कर रहा हूँ फायर्स का यूज़ कर रहा हूँ अपने ट्रेड में, फायर्स में ही जो भी मैं ट्रेड है वो फायर्स के थ्रू ही करता हूँ। चार्ट भी मैं फायर्स का यूज़ कर रहा हूँ। आप भी चाहे तो इसमें डीमेट अकाउंट ओपन करा सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको चार्ट मिलेगा।
और इसमें अगर डीमैट अकाउंट ओपन कराते हैं तो टेन थाउजेंड की वर्थ की ई बुक्स भी मेरी तरफ से आपको प्रोवाइड की जाएगी। तो आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि रोल ओवर कैसे किया जाता है, मैंने आपको ऑप्शन चेन बताया, उसके साथ साथ कैसे स्ट्राइक प्राइस चुनते हैं, कैसे डेल्टा देखते हैं, कैसे आप प्रीमियम को चूज करते हैं, एक्सपायरी कैसे देखते हैं, इसके साथ साथ बास्केट कैसे रेडी करते हैं, और ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में मैंने बताया। तो आशा करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को आप हमारे सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।